नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आप अगर पुराने नोट और सिक्कों को सेल करना चाहते हैं, उसके बदले में आप लाखों रुपए कमाना चाहते हैं, तो दोस्तों फ्यूचर में आप ज़्यादा पैसे कमाना चाहते हैं, तो दोस्तों आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। आप यूट्यूब पर काफ़ी महीनों से घूम रहे हैं, लेकिन अभी तक आपके नोट और सिक्के नहीं बिके हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप पुराने नोट और सिक्कों को कैसे बेच सकते हैं, उसके बदले में आप लाखों रुपए कैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों कई लोग हैं जो मेरे से संपर्क करना चाहते हैं, लेकिन उनको पता नहीं है कि नोट और सिक्कों को बेचने के लिए उनसे कैसे कांटेक्ट करें। तो दोस्तों आप मेरे को कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं, साथ ही आप मेरे से व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं और आपके पास जितने भी नोट और सिक्के हैं आप मुझे फ़ोटो भी भेज सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में मेरा रियल फ़ोन नंबर देने वाला हूं, जिससे आप भी कॉल कर सकते हैं और फ़ोटो भी भेज सकते हैं। तो दोस्तों मैं पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप मुझे कितने बजे कॉल कर सकते हैं और आप फ़ोटो कभी भी भेज सकते हैं। तो दोस्तों आप भी अगर पुराने नोट और सिक्कों को बेचना चाहते हैं, अभी तक आपने अब रियल बायर से संपर्क नहीं किया है, तो दोस्तों आप भी बहुत ही शानदार मौका है, क्योंकि पुराने नोट और सिक्कों का exhibition लग चुका है जो दिल्ली के अंदर फिलहाल लगा हुआ है। आप अगर नोट और सिक्कों को बेचना चाहते हैं तो जल्दी से ये वीडियो देखें और पुराने नोट और सिक्कों को बेचें और लाखों रुपए कमावें। तो दोस्तों आपने यूट्यूब पर काफ़ी बार सुना होगा कि पुराने नोट और सिक्कों की कीमत बढ़ चुकी है। तो दोस्तों वो बिल्कुल सही बात है कि पुराने नोट और सिक्कों की कीमत बढ़ चुकी है, लेकिन दोस्तों कौन से नोट और सिक्के खरीदे जाते हैं और कौन से नोट और सिक्कों के बदले आपको लाखों रुपए मिलने वाले, तो दोस्तों पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको समझाऊंगा सरल तरीके से। आप अगर नोट सिक्कों को बेचना चाहते हैं तो दोस्तों आप वीडियो पूरा देखोगे तो आपको जानकारी पूरी मिलेगी और आप नोट और सिक्के बेचने में आपको आसानी होगी और हमें भी खरीदने में आसानी होगी। तो दोस्तों मार्केट में कई फर्जी बायर भी है, ऐसे आप फर्जी बायरों से सावधान ज़रूर रहना, क्योंकि आप ठगी के शिकार भी हो सकते हैं। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में जो नोट और सिक्के बताऊंगा वो आपके पास नोट और सिक्के हैं तो आपको लाखों रुपए मिल सकते हैं। तो दोस्तों आपने यूट्यूब पर नोट सिक्कों के बारे में काफ़ी बार सुना है, लेकिन कौन से नोट सिक्के अभी खरीदे जाते हैं और कौन से रेयर सिक्के हैं, कौन से सिक्के यूएनसी कंडीशन में आते हैं, लेकिन फ्रॉड बायरों से और फ्रॉड लोगों से सावधान ज़रूर है, कैसा भी आपके पास कॉल आए वो बोलेगा कि मैं रियल बायर हूँ, लेकिन आपको उन पर विश्वास नहीं करना है, क्योंकि आपसे अगर पैसे की डिमांड करता है तो आपको समझ लेना चाहिए ये रियल बायर नहीं है। क्योंकि हमारे exhibition में कोई भी नोट सिक्का बेचने आते हैं उनसे अंतरिक्ष कोई भी फीस नहीं ली जाती है, रजिस्ट्रेशन के लिए आपसे पैसे से मांग की जाती है, वो बिल्कुल फ्रॉड लोग हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल फ्री है रजिस्ट्रेशन, आप आ सकते हैं और नोट सिक्कों को बेच सकते हैं। काफ़ी लोग यहाँ पर आ रहे हैं और नोट सिक्के बेच भी रहे हैं, आप भी आ सकते हैं और नोट सिक्कों को सेल कर सकते हैं। अगर आपके पास 2016 में मोदी सरकार ने बंद कर दिए थे वो नोट है तो भी आपके यहाँ पर वो भी बिकेंगे। तो दोस्तों आपके घर में ऐसे ही पड़े हैं, लेकिन वो लाखों रुपए आपको दिला सकते हैं। आपके पास जितने भी नोट और सिक्के आप हाथों हाथ सेल कर सकते हैं और लाखों रुपए ले सकते हैं। तो दोस्तों जो exhibition है वो दिल्ली में लगा हुआ है, आप यहाँ पर हाथों हाथ आ सकते हैं और नोट सिक्कों को सेल कर सकते हैं, उसके बदले में आप लाखों रुपए ले सकते हैं। अगर आपके पास मुगल कालीन सिक्के हैं तो भी सेल कर सकते हैं, अगर अंग्रेज कालीन सिक्के हैं तो भी आप बेच सकते हैं। पूरी आपको जानकारी इस वीडियो मिलेगी, आप वीडियो पूरा देखना, वो मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों आप ये दोनों सिक्का देख सकते हैं, ये दोनों सिक्के दस रुपये के हैं, लेकिन अलग-अलग सन के सिक्के हैं, अलग-अलग टाइप के सिक्के हैं। ये सभी सिक्के रेयर हैं। मैं आपको इस सिक्के की बात कर लेता हूँ जो दस, इसके ऊपर पंद्रह लाइन है। कुछ ऐसे सिक्के होते हैं जिसके ऊपर पंद्रह लाइन है, दस लाइन है, लेकिन दोस्तों कुछ जानकार ऐसे भी मानते हैं कि पंद्रह लाइन वाला ये जो सिक्का देख सकते हैं ये सिक्का डुप्लीकेट माना जाता है। कुछ ऐसे दुकानदार है वो इस सिक्के को खरीद भी नहीं रहे, लेकिन दोस्तों ये सिक्का डुप्लीकेट नहीं है, ये बिल्कुल ओरिजिनल सिक्का है, क्योंकि गवर्नमेंट भारत सरकार ने आरबीआई बैंक ने ही इस सिक्के को छापा है। आप इस सिक्के के बारे में जो फेक जानकारी चल रही है इसको आपको ध्यान में नहीं देना। ये आपके पास सिक्का है तो ओरिजिनल ये सिक्का है, आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों इस सिक्के के बदले कीमत मैं आपको देख सकता हूँ, दस अंकों में लिखे हैं और यहाँ पर आप देखो रुपये लिखा हुआ है। दूसरी साइड अपन इस सिक्के को देखेंगे, बीच में अशोक स्तंभ का फोटो दिया है, ऊपर आप देखोगे भारत और इंडिया लिखा है। यहाँ पर दो लाइनें बनी हुई आप देख सकते हैं, सत्यमेव जयते है। 2010 में ये सिक्का छापा गया था। तो दोस्तों इस सिक्के पर कोई भी मिंट मार्क नहीं लगा है। कुछ ऐसे सिक्के होते हैं जिसके नीचे मिंट मार्क होता है। तो दोस्तों ये कलकत्ता मिंट में छापा हुआ सिक्का है। इस सिक्के की प्राइस आपको केवल पैंतालीस हज़ार रुपये ये मिल सकती है। अगर आपको कहीं ज़्यादा कीमत दे रहे हैं तो आप वहाँ पर बेच सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आपको इससे ज़्यादा कीमत कोई बायर नहीं दे सकता। ये मैं आपको एक रियल प्राइस बता रहा हूँ दोस्तों। आपके पास ये सिक्का है तो दोस्तों आप मेरे को फ़ोटो भेज सकते हैं, मैं आपको हाथों हाथ इसकी कीमत बता देता हूँ। लेकिन ख़रीदने के लिए आपको कुछ दिन इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप आ सकते हैं हाथों हाथ तो आपका सिक्का भी बिक जाएगा। तो दोस्तों अगले सिक्के की अपन बात करेंगे, जो ये भी दस रुपये का सिक्का है, जो 2003 में ये डॉट मिंट में छापा हुआ सिक्का है, जो अशोक स्तंभ का फोटो है और यहाँ पर दस रुपये लिखा हुआ है और यहाँ पर भी दो इस तरह से लाइनें बनी हुई और दो धातु से बना सिक्का है जो भारत लिखा है और यहाँ पर दो अंकों में दिया हुआ है।
आपके पास अगर डॉट मिंट का सिक्का है, सेम इस टाइप का सिक्का होगा, तो इस सिक्के के बदले कीमत आपको अस्सी हज़ार रुपये मिल सकते हैं। मैं आपको ये रियल प्राइस बताऊं क्योंकि ये सिक्का काफ़ी महंगा है और ये सिक्का रेयर भी माना जाता है। अगले
ये सिक्का है जो सुभाष चंद्र बोस वाला आप सिक्का देख सकते हैं। सुभाष चंद्र वाला बोस वाला सिक्का भी दो से तीन प्रकार के होते हैं। ये सिक्का आप देख सकते हैं जिसके ऊपर सुभाष चंद्र बोस की तस्वीर लगी हुई है, जो आप इंग्लिश में लिखा हुआ है और हिंदी में सुभाष चंद्र बोस लिखा हुआ है। ये सिक्का उन्नीस सौ सत्तानवे में छापा हुआ सिक्का है। ये दो रुपए का सिक्का है, आप देख सकते हैं यहाँ पर दो अंकों में दिए और सत्य में जयते। यहाँ पर अशोक स्तंभ का फोटो, बाहरी डिजाइन आप देख सकते हैं ऐसी बनी हुई है। यहाँ पर भारत और इंडिया लिखा है, यहाँ पर रुपए लिखा हुआ है। दोस्तों आपके पास सेम ही ये सिक्का होना चाहिए। आपके पास अगर ये सिक्का है, आपको ये सिक्का दिला सकता है पाँच लाख रुपए। दोस्तों पाँच लाख रुपए इस सिक्के की डिमांड दोस्तों काफ़ी है। ये सिक्का काफ़ी रेयर सिक्का है और यूएनसी कंडीशन में ये सिक्का आता है। कई ऐसे बायर है जो इस सिक्के को खरीदना चाहता है लेकिन ये सिक्का मिल नहीं रहा है। सबसे बड़ी बात ये, इन सिक्कों की जो डिमांड है वो दो लाख सिक्के ये चाहिए, लेकिन अभी तक जो exhibition में कलेक्शन हुआ है वो केवल पचास हजार सिक्के ही खरीदे गए हैं। डेढ़ सौ सिक्के अभी डेढ़ लाख सिक्के कम पड़ रहे हैं। आपको इन सिक्कों को हाथों हाथ exhibition भेजना है, इन सिक्के को भी आपको हैदराबाद में ही सेल करना है। ये सिक्का आपके पास है तो दोस्तों आप हाथों हाथ सेल कर सकते हैं और दोस्तों इसके बदले आप काफ़ी अच्छी कीमत प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके पास अगर ये सिक्का है तो आप इनका फोटो भी भेज सकते हैं और वीडियो भी भेज सकते हैं।
आपको एक या दो जितने भी सिक्के हैं, अब आपको इस सिक्के की कीमत बता देते हैं। जो रानी विक्टोरिया वाला तस्वीर वाला फोटो वाला सिक्का देख सकते हैं, ये ईस्ट इंडिया कंपनी का सिक्का है जो आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखोगे तो इंडिया लिखा है। ये अठारह सौ तिहत्तर में छापा हुआ सिक्का है जो आप देख सकते हैं। ये प्योर सिल्वर कॉइन्स है दोस्तों, ये चांदी से बना हुआ सिक्का है। आपके पास भी अगर चांदी का सिक्का है, आप उन्हें सेल करना चाहते हैं, इस सिक्के के बदले कीमत दोस्तों आपको मिल सकती है पाँच लाख साठ हज़ार रुपये। एक सिक्के की मैं आपको बात कर रहा हूँ, आपके पास जितने भी सिक्के हैं आप सेल कर दीजिए। तो दोस्तों अब आपको ये नोट और सिक्के कैसे बेचने हैं और आपको नंबर कहाँ पर मिलेंगे और हमारे से बात कैसे करनी है वो भी आप जान लेते हैं, सेल कर सकते हैं। ये जो आप पच्चीस पैसे का सिक्का देख सकते हो, नवम एशिया वाला सिक्का है, वो मैंने सबसे पहले बताया था, वो सिक्का दूसरा था, लेकिन ये इसके ऊपर आप देख सकते हैं मिंट मार्क लगा हुआ है। ये सिक्का आपको एक लाख तीस हज़ार रुपये दिला सकता है, मैंने बताया था। ये पच्चीस पैसे का सिक्का है, ये सिक्का आपको ढाई लाख रुपए दिला सकता है। इस प्रकार के आपके पास जितने भी सिक्के आप सेल कर सकते हैं।
अब दोस्तों बात है दोस्तों अगले सिक्के की, जो आप ये सिक्का देख सकते हैं, ये सिक्का है पचास पैसे का। आप देख सकते हैं यहाँ पर भारत का पूरा नक्शा बना हुआ है। यहाँ पर संसद भवन का फोटो है जो उन्नीस सौ उनानबे में ये डॉट मिंट मार्क में छपाई हुई थी।
तो दोस्तों 50 पैसे के सिक्के आपने काफ़ी देखे होंगे, मैं आपको बता देता हूँ, ये भी 50 पैसा का सिक्का है और ये भी 50 का है और ये भी 50 पैसे का है और ये आप देख सकते हैं ये 25 पैसे का है। जो आप ये 50 पैसे का सिक्का देख सकते हैं, आपके पास अगर यहाँ पर भारत और इंडिया लिखा है और दूसरी साइड इस टाइप आप देख सकते हैं जो 50 पैसे अंकों में दिए हुए, ऊपर आप देखो अशोक स्तंभ का फोटो और इंडिया और भारत लिखा हुआ है, पैसे लिखा हुआ है। आपके पास अगर डॉट मिंट मार्क का सिक्का है जो उन्नीस सौ में छापा हुआ है तो आपको ये सिक्का 12 लाख रुपए दिला सकता है। दोस्तों ये सबसे कीमती सिक्का है exhibition में के अंदर, इस सिक्के की सबसे ज़्यादा कीमत है और ये सिक्के बहुत ही ज़्यादा संख्या में चाहिए, जो 5 लाख सिक्के ये चाहिए अभी हाथों हाथ। अभी तक इनकी जो कलेक्शन है वो 1.5 लाख सिक्के हुए, अभी 3.5 लाख सिक्के कम पड़ रहे। आपको इस सिक्के को हाथों हाथ सेल करना। अब दोस्तों बात सबसे मुद्दे की बात यह है कि अब आप exhibition से संपर्क कैसे करेंगे। दोस्तों फर्जी बायरों से आपको सावधान रहना है। exhibition जी से जो कॉल आएगा वो आपसे कभी कोई पैसे की डिमांड नहीं कर, करेगा रजिस्ट्रेशन के लिए या दोस्तों फाइल चार्ज के लिए कभी आपसे डिमांड नहीं करेगा। आपको इस चीज़ का ध्यान जरूर रखना है। तो आप नंबर ले लेते हैं और हाथों हाथ कॉन्टेक्ट करिए और दोस्तों नोट सिक्के बेचिए और लाखों रुपए कमाइए।
दोस्तों अगर आप ये नोट और सिक्के।